नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, India Time 24 News में आपका स्वागत है। हमारे देश में street dogs को लेकर एक बहस छिड़ी हुई है। street dogs यानी गलियों के आवारा कुत्ते, और ये बहस इसलिए छिड़ी हुई है क्योंकि कुत्तों की वजह से waghbakri चाय पत्ती के मालिक की मौत हो गई। waghbakri चाय का नाम तो आपने सुना ही होगा, हो सकता है आप चाय पीते भी होंगे, बहुत फेमस चाय पत्ती है ये। हम इसका प्रचार तो नहीं कर रहे, लेकिन आपको बता रहे हैं कि उनके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की मौत हो गई क्योंकि street dogs ने उन पर हमला कर दिया था। ये 15 अक्टूबर की घटना है जब अहमदाबाद में रहने वाले उनचास साल के पराग देसाई हर रोज़ की तरह अपने घर के पास बने एक पार्क में जा रहे थे मॉर्निंग वॉक के लिए, लेकिन इसी दौरान कुछ गली के डॉग्स उनके पीछे पड़ गए और उन कुत्तों से बचने के लिए वो पीछे की तरफ हटे और ज़मीन पर गिर गए। ज़मीन पर जैसे ही वो गिरे, गिरने से उनके सर पर गहरी चोट आ गई और उन्हें ब्रेन हैमरेज हो गया। इसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया जहां उनकी सर्जरी हुई और पाँच दिनों में उन्होंने ज़िंदगी को अलविदा कह दिया। अहमदाबाद के शेल्बी अस्पताल में प्रेस नोट जारी किया गया। मरीज पराग देसाई को इमरजेंसी डिपार्टमेंट में करीब शाम को छः बजे लाया गया था। वह बेहोश थे। हमें बताया गया कि कुत्तों के बीच पीछा किए जाने के बाद मरीज गिर गया था, लेकिन हमें कुत्ते के काटने के निशान नहीं मिले। सीटी स्कैन में एक्सक्यूट सबड्यूरल हेमाटोमा था। हाल में हमें कुत्ते के काटने या आवारा जानवरों के कारण होने वाले बहुत सारे मामले मिले हैं। यानी कि, अ, डॉक्टर्स कह रहे हैं कि कुत्तों के काटने के निशान नहीं बने। इसका मतलब ये है कि कुत्ते उनके पीछे पड़े होंगे या उन पर अटैक किया होगा और वो डर के पीछे की तरफ मुड़े और नीचे गिर गए। और उसके बाद जो है उनको काटा तो नहीं कुत्तों ने, लेकिन कुत्तों की वजह से, डॉग्स की वजह से उनकी जान जरूर चली गई। और ऐसा होता भी है, delhi में भी आप देखते होंगे कि गलियों में आवारा कुत्ते बहुत सारे घूमते रहते हैं। कौन से कुत्ते के दिमाग में क्या चल रहा है आपको भी नहीं पता होगा। कब कौन सा जानवर, कौन सा डॉग, street dog आपके पीछे पड़ जाए, इसका अंदाज़ा आपको भी नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात, delhi में जब चुनाव हुए थे, हुए थे तो केजरीवाल सरकार का वादा था कि street dogs से जनता को राहत दिलाई जाएगी। इसके बावजूद आप देखते होंगे कि तमाम गलियों में street dogs की संख्या बहुत ज़्यादा है और अक्सर कुत्तों के काटने की खबरें भी सामने आती रहती हैं। तो ये तो चलिए delhi का मामला है, लेकिन ये जो मामला है ये अहमदाबाद का है और यहाँ 2000 करोड़ रुपए का साम्राज्य खड़े करने वाले बगरी, ये जो चाय पत्ती है, इसके मालिक वो कुत्तों का शिकार हो गए। तो आम जनता के बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते हैं क्या हो सकता है।
अब हम आपको बताते हैं कि पराग देसाई थे कौन। अब ये समझिए, पराग देसाई मैनेजिंग डायरेक्टर सरेश देसाई के बेटे हैं। उन्होंने अमेरिका की लॉन्ग आइलैंड यूनिवर्सिटी से एमबीए किया था। उन्होंने ग्रुप के लिए बिक्री, विपणन और निर्यात विभागों का नेतृत्व किया। उन्हें चाय के स्वाद की बेहतरीन समझ थी। अब लेंगे एक बहुत ही छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि हरियाणा में वर्कआउट करते वक्त कैसे एक DSP को हार्ट अटैक आया और उनकी मौत हो गई।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट delhi का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor CM Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हरियाणा में डरा देने वाला हार्ट अटैक का मामला सामने आया है। पानीपत जेल के DSP जोगिंदर देसवाल Gym में व्यायाम कर रहे थे, तभी उन्हें सीने में दर्द महसूस हुआ। उन्होंने तुरंत एक निजी अस्पताल में ले जाया गया उन्हें, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। DSP जोगिंदर देसवाल करनाल के न्यायपुरी इलाके में रहते थे। DSP जेल जोगिंदर देसवाल की उम्र बावन साल की थी। वो करनाल के न्यायपुरी इलाके में रहते थे। वो पहले वकील भी थे। उसके बाद उन्होंने DSP जेल का एग्ज़ाम क्लियर किया। जोगिंदर देसवाल करनाल जेल के DSP थे। अभी वो पानीपत जेल के DSP थे। इस हादसे के बाद उनके परिवार और दोस्तों में शोक की लहर है। उनके दोस्तों का कहना है कि वो हमेशा उनके सुख दुख में साथ रहते थे, खड़े रहते थे। उनके दो बच्चे हैं जिनके सिर से पिता का साया उठ चुका है। DSP के मौत के बाद उनके परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, घर में मातम छाया हुआ है। अब ज़रा सोचिए, घर में आ, आप सब लोग खुशियां मना रहे होंगे क्योंकि त्योहारों का सीज़न चल रहा है। आज दशहरा है और आने वाले टाइम पर दिवाली है और बहुत सारे त्यौहार जो है क्यू में हैं। हर कोई खुशियां मना रहा है, हर कोई प्लानिंग कर रहा है कि त्यौहार पर उन्हें क्या करना है, धन धनतेरस पर क्या खरीदना है, दिवाली पर क्या खरीदना है, कैसे सब कुछ प्लानिंग करनी है। लेकिन एक तरफ ये लोग हैं जहां एक आपने एक और ख़बर सुनी होगी, गुजरात में आ, गरबा के दौरान एक दिन में यानी 24 घंटे में 10 लोगों की हार्ट अटैक से मौत हो गई। ये भी एक दुखद खबर है और अब ये DSP खबर हम आपको सुना रहे हैं। तो ऐसे भी घर हैं जहां त्योहारों के समय में मातम छाया हुआ है।
और उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि वो इस बार, इस साल त्यौहार नहीं मना पाएंगे। ये बहुत ही बड़ी जो है त्रासदी है हमारे देश में, परिवारों के अंदर कि त्यौहार है और त्यौहार के वक्त में heart attack से किसी की मौत हो रही है, घर में मातम छा रहा है। और आपको बता दें कि मृतक DSP के परिजनों ने बताया कि वो सुबह सुबह Gym में एक्सरसाइज कर रहे थे। सोचिए, एक्सरसाइज के दौरान लोगों को heart attack आ रहे हैं। इस दौरान एकदम से आ, मश खाकर गिर गए। उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। DSP के निधन के बाद से पानीपत पुलिस प्रशासन समेत हरियाणा पुलिस में शोक की लहर दौड़ पड़ी। हम आपको लगातार अस्पतालों में डॉक्टर्स के इंटरव्यू दिखाते हैं, वो आपको बहुत ही ध्यान से देखने चाहिए। अलग-अलग बीमारियों पर अलग-अलग स्पेशलिस्ट से हम आपके, आ, हम आपको रूबरू कराते हैं और बीमारियों के बारे में आपको जागरूक करने की कोशिश करते हैं। तो आपको हमारे सारे इंटरव्यू जो हेलो डॉक्टर में हम लेते हैं लगातार, वो देखने चाहिए। उससे आपको जानकारियां मिलेंगी कि क्या आपके स्वास्थ्य के लिए सही है, क्या खराब है, कैसे आप स्वस्थ रह सकते हैं, क्या आपका खान-पान होना चाहिए कौन से मौसम में, और कैसे अपने आप हड्डियों को, अपने दिल को, अपनी मांसपेशियों को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं। क्योंकि India Time 24 News आपकी फिक्र करता है। यही वजह है कि हम अलग-अलग हॉस्पिटल में अलग-अलग स्पेशलिस्ट से नए-नए जो बीमारियां हैं उस पर इंटरव्यू करते रहते हैं उनका, और आप तक जागरूकता फैलाने की कोशिश करते हैं। और बहुत सारे कार्डियोलॉजिस्ट के हमने इंटरव्यू भी किए हैं और उनसे हम, हमने समझा भी है कि heart attack के सिम्टम क्या होते हैं और heart attack आने से पहले कैसा महसूस होता, होता है और इससे कैसे बच सकते हैं, और एक बार अगर heart attack आया है तो आगे से क्या कुछ ध्यान रखना चाहिए कि आने वाले टाइम पे दोबारा ऐसी नौबत ना आए। तो आज हम आपसे एक रिक्वेस्ट भी करना चाहते हैं कि India Time 24 News का कोई भी कॉरेस्पॉन्डेंट अगर किसी भी स्पेशलिस्ट का इंटरव्यू कर रहा है और वो हम वायरल कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर, Facebook पर, तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना चाहिए और यकीन मानिए कि ये इंटरव्यू आपके ज़रूर काम आएंगे। और हमारी भी कोशिश यही है कि आप तक हम जागरूकता पहुंचाएं हेल्थ को लेकर। और हमारे साथ तमाम हॉस्पिटल भी जुड़े हुए हैं, Divya Prabh hospital, Bhagat Chandra hospital, Ansari hospital, Sadhana hospital, ऐसे तमाम हॉस्पिटल हैं जो इस मुहिम में हमारे साथ हैं ताकि आपको हम लोग जागरूक कर सकें। और ये जो खबर है 24 घंटों में 10 लोगों की मौत heart attack से, ये कोई छोटी-मोटी खबर नहीं है। आप सब लोग दशहरा में अड़े हुए हैं, रामलीला देख रहे हैं, और लेकिन ये सबसे बड़ी खबर ये है कि एक दिन में 24 घंटे में heart attack से 10 लोगों की मौत हो जाती है। एक्सरसाइज करते वक्त, व्यायाम करते वक्त एक DSP की मौत हो जाती है। ये इससे बड़ी खबर आप खुद सोचिए कौन सी हो सकती है कि हम आ, डांस कर रहे हैं तो heart attack आ जाता है, हम एक्सरसाइज कर रहे हैं तो heart attack आ जाता है, और पुलिस वाले आ, सड़क के ऊपर अपना जो है काम कर रहे हैं तब उनको हार्ट अटैक आ जाता है। तो एक बहुत बड़ी समस्या है जिसको आप लोगों को तो गंभीरता से लेना ही चाहिए, बल्कि तमाम हॉस्पिटल्स और प्रशासन को भी गंभीरता से लेना चाहिए और इस पर जागरूकता फैलाई जानी चाहिए। अब जो हरियाणा में हम आपको खबर सुना रहे हैं, हरियाणा में हार्ट अटैक से रोजाना औसतन 33 लोगों की मौतें हो रही हैं। विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने सदन में यह रिपोर्ट पेश की थी। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने बताया था कि प्रदेश में 1 जनवरी से 31 जुलाई तक हार्ट अटैक अथवा हार्ट फेलियर के कारण कुल 7026 लोगों की मौतें हुई हैं। तो आप जरा सोचिए कितना बड़ा मामला है ये। एक स्टेट की हम आपको रिपोर्ट बता रहे हैं, एक स्टेट का ये डाटा है जहां वहां के गृह मंत्री बता रहे हैं कि 7026 लोगों की मौत एक साल में हुई है। तो पूरे देश में आप सोचिए कि कितना बड़ा एक तबका होगा, कितने बड़े लोगों की संख्या होगी जो इस बीमारी के शिकार होते होंगे। और ये तो वो है जो खबरों में आ जाते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो खबरों में ही नहीं आ पाते हैं। वो सिर्फ बेचारे हार्ट अटैक आता है, हॉस्पिटल में जाते हैं, डॉक्टर मृत घोषित कर देता है और उनकी कहानी वहीं ख़त्म हो जाती है। को-, किसी को भी नहीं पता कि क्या हुआ उनके साथ, क्या नहीं हुआ। और ऐसे एक नहीं, दो नहीं, बहुत सारे लाखों में मामले आते, मामले आते होंगे। तो आपको आज ये रिपोर्ट देखकर पूरी तरह से अलर्ट हो जाना चाहिए अपने स्वास्थ्य को लेकर, अपने परिवार को के स्वास्थ्य को लेकर, क्योंकि जान है तो जहान है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।